नाइड दीरिया होई है। दीविए भारत दुस्तरों से इसलिए गिरा हुआ है क्योंकि वह अपनी मूल धारा हिंदूर्श को प्रटेक्ट नहीं करता। अगर भारत हिंदूर्श को प्रटेक्ट करता, तो 1971 में ही हम बंगला भूमी बना देते। अच्छा, अगर बंगा भूमी हमने 1971 में नहीं बनाई, तो फिर हम 1980s में बना देते हैं, 1990s में भी फिर से मोका मिला था, पर वाजपाई नहीं उसको रोक दिया, तो मुझे ये लगता है कि अगर हम कहें कि भारत को हर जंग से घेरा हुआ है, तो ये किस entity को घेरा हुआ है, य क्या एक Hindu देश है, क्या एक Communist देश है, क्या एक Muslim देश है, ये एक entity जिसको घेरा हुआ है, ये rapidly एक Islamization की और बढ़ती हुई entity है, तो मैं उसको घेरा हुआ नहीं काऊँगा, मैं उसको ये काऊँगा कि जो संग का जो विचार है, ये एक अखंड भारत होना चाहिए और जो बुटान का इशू सरब इतना था कि बुटान यह कह रहा है कि आप अपने आपको डिफेंड नहीं कर पारे हो तो हमारे पास कोई चारा ही नहीं बचता कि हम चाना से डिर्क्ली बाता है। निपाल को एक हिंदू राष्ट्रो था हिंदू इंग्डम था उसको हमने चेंज करके कॉम्मिस बना दिया और अभी भी वही चल रहा है गर्वर्मन्ट की पिछले दस साल से यही पॉलसी है दस साल पहले भी यही पॉलसी थी जा तक श्वी रंका का प्रशन है श्वी रंका हैं तो बहुत बड़े ड्रेन है ऐसलाम के विरो था तो मुझे लगता है कि जो में जो मुद्दा है बहरत की सेमाओं का मुद्धा इतना नहीं है ये इस्लाम का मद्दा है क्यूंकि अभी जब ये जो सब्कॉंटिनिंड्ल का जो इस्ला »देशन हो रहा है उसका अभी बेसिकली एक नेक्स टेप हो गया है और अभी इससे क्या होगा कि जो कुछ भी आपका गंगौल बचा हुआ है थोड़ा बह कि बीएसेफ काव स्मगलिंग में हेल्प करता है इसकी बड़ी वीडियोज आए है जब राजनाज सिंग होम मिनिस्टर थे तो बीएशपी वाले मुझे बताते थे कि लोग उनके पास गए और बोला कि बीएसेफ यह कर रही है तो एक बटैलिंग बीएसेफ को चेंज कर गया और एक लकड़ी पर उसके हाड़ां बान कर जैसे लकड़ी के साथ बंग्ला दिशी उसको लेकर जा रहे से तो बात ये है कि हम recognize नहीं करते कि ये पूरा का पूरा issue ये ये सारा issue शुरू कब हुआ पाकिस्तान और बंगलादेश का issue शुरू कब हुआ in recent times अच्छी शुरू को तब हुआ जब muslim invasions आये पर recent times पर कब चुरू हुआ partition पर partition क्यों हुई? partition religious grounds पर हुई एक religious एक हिंदू nation होगा, एक muslim nation होगा, पर muslim nation ने तो अपना मुस्लित्व बढ़ाया और जो भी हिंदू बचे हुए थी उन्पों सबकों निकाला, क्रामशा, जो हिंदू nation बता, वो भी muslim बनता जा रहा है तो मुझे लगता है कि अगर हम geopolitics और इंसन की बात करें ना, इससे जो ground reality है कि हमारे घरों में घुसकरी मारा जा रहा है उस पर कोई हमें, उस पर कोई प्रकाश नहीं डाल पाएंगा, बिल्कुल प्रकाश नहीं डाल पाएंगा उस पर दूसरी बात, जब आप बात कर रहे हैं कि भारत अभी क्या कर सकता है, 1971 से स्थेथी different है मैं ये कहुँँगा कि 1971 के बदले अभी भारत better situation में, क्यों? सब 1971 में तो निक्सन ने openly बोल दिया था इंदरा गांधी को, कि अगर तुम कुछ करोगी तो हम तुम्हारे अगेंस युद्ध कर देंगे 1971 में भारत किस्थी इतनी खराप्ती आज, सोचल नीडिया का जमाना है, सब देख रहे हैं कि हिंदू जैनोसाइड हो रहा है अगर भारत वहां जाकर, और हमें पूरा का पूरा बंगलादेश तो यह निक्राप शकता है नहीं अगर भारत वहां जाकर जो बंगला भूमी के एरियांस हैं, वहां जाकर उनको पॉर्टन ओफ कर दे और जुद लणना पड़ेगा बंगलादेशी आर्मी से, तो बड़ी इसानी से हो सकता है बंगलादेशी आर्मी पाकिस्तानी आर्मी जैसी स्ट्रॉंग नहीं है उस टाइम पे जो भी हो पाकिस्तानी आर्मी का जो इक्रिंद कमांड का भाग था वो फिर भी काफी स्ट्रॉंग था, बंगलादेशी आर्मी तो बिल्कोल भी स्ट्रॉंग नहीं है